बेश के करीब 15 राजियों में बारिश ने कहर बर पाया हुआ है वहीं महराश्ट में भी मुसलाधार पानी गिरने से हालार बिगरते जा रही है इसे बीच पाल घर में बूस खलन की खबर सामने आई है इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई है और दो लोग गंभीर रूप से घायल है वहीं हादसे में कई लोगों के फसे होने की आर्शंका है दो लोगों को बचाया जा चुका है मालूम हों पिशल कुछ दनों से पाल घर में भारी बारिश हो रही है पुलिस ने कहा कि बसाई के वाले पिलाकी के वागरा पाड़ा में एक घर पर सुबह साड़े छे बज़े भूसकलन का मलबा गिरा पुलिस ने ये भी बताया कि फाइर ब्रिगेट ने घर से एक महिला और उसकी बेटी को बचाया है और उन्हें अस्पतार में भटी गया गया है वहीं जील अधिकारी डॉक्टर मानिक गुर्सल ने कहा कि परिवार के तीन और सदस्यों के फसे होने क्या शंका है और उन्हें बचाने का प्रयास किया जा रहा है अधिक एरिया है वहां पर लांड स्लाइड बढुद्ध है अल्थिक वहां पर एक मकान है उसको मकान पर प्ट्थर और मिठ्टी गिरी हुई है वहां पर उस मकान में चार लोग रहते हैं इनमें से दो लोगों को एक शुक्रूप बहार निकाला गया है आपको बता दे कि हाथसे के बाद पूरा जुला प्रसाशन अलर्ट हो गया है अब तक दो लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका है उन्हें सही सलामत बचा लिया गया है इसके अलावर रेस्क्यू टीम फिलहाल मौके पर मौजूद है जो बाकी लोगों को निकाल रही है वहीं मौके पर कई स्थानिय लोग भी लोगों की मदद करने में जुटे हुए है बताया जा रहा है कि इस हाथसे में कई घर शतिग्रस्त हुए है पूरे महराश्ट में इस समय पिछले चार दिरों से मुस्लाधार बारिश हो रही है कई लागों में जलजमाग हो गया है खास कर माया नगरी मुंबई में तो बारिश ने आफ़र पैदा कर दी है बुदभार सुबह से ही मुंबई में पानी बरस रहा है जोसके चलते लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है अधेरी और बांधरा जैसे इलाकों में भी पानी भर गया है वहीं मौसम विभाग ने एक दो दिन और भरी बारिश की आशन का उन्जताय था